Hello everyone, welcome back to my channel. आज का ये मेकअप लुक बिल्कुल सिंपल है और सिर्फ whitetonecream और whitetonepowder से किया गया है। और ये लुक कब और कैसे क्रिएट करना है इसको मैं मेकअप के दौरान बताऊंगी। और जो ये आप हेयर स्टाइल देख रहे हैं, ये हेयर एसेसरीज मैंने आपके साथ शेयर किया था जो कि ऑनलाइन मंगाया था। ये जो आप नेकलेस देख रहे हैं ये मैंने ऑफलाइन लिया था और बैंगल्स भी ऑफलाइन लिया था। आज मैरून कलर की साड़ी में ये मेकअप लुक मैंने क्लिक क्रिएट किया हुआ है जो कि आपके सामने में है। तो चलिए मेकअप लुक शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि आप किस तरह का मेकअप लुक देखना चाहते हैं। यहाँ पर मैंने गुड वाइब्स का लिया है टोनर और ये कॉटन पेड लिया है। उस पर मैंने अधिक मात्रा में टोनर लेकर अपने चेहरे पर टैप टैप करके टोनर को अप्लाई किया है। आप छिड़क कर भी लगा सकते हैं, लेकिन आँख वगैरह में जाने से इसको बचाना चाहिए, इसीलिए मैंने आज कॉटन पैड का इस्तेमाल किया है। इसके बाद इसको अच्छी तरह से इस्तेमाल करने के बाद मैं यहाँ पर बैंगल्स पहन लूँगी। बैंगल्स पहनने के बाद मैंने मॉइस्चराइज़र क्रीम यूज किया था जो कि क्लिप कट गया है। उसके बाद मैं यहाँ पर एलोवेरा जेल यूज कर रही हूँ एज ए प्राइमर, क्योंकि इसका भी रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है और ये लाइट मेकअप है। आपकी नई शादी हुई है या पुरानी शादी है, घर में कोई पूजा पाठ है, उसमें आप इसी लुक को क्रिएट कर सकते हैं। आप पूजा करने जा रहे हैं उसमें कर सकते हैं। इसीलिए मैंने जूड़ा किया हुआ है कि घर में किसी काम पर अगर आप मेकअप लुक क्रिएट कर रहे हैं तो खुला बाल आप काम नहीं कर सकते हैं, इसीलिए। और यहाँ एलोवेरा जेल को मैं बिल्कुल अपने चेहरे पर, अंडर आइज़ पर बिल्कुल मैं मसाज कर रही हूँ, जो कि हमारे स्किन के लिए अच्छा भी होगा, हमारे स्किन को स्मूथ बनाएगा। और एलोवेरा जेल, जेल हर स्थिति में लाभदायक है। तो मैं बिल्कुल इसको लगाकर और पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी। चाहे आप प्राइमर यूज करिए या एलोवेरा जेल कुछ भी यूज करिए, उसके ऊपर फाउंडेशन क्रीम यूज करने के पहले पाँच मिनट तक उसको सेट होने के लिए छोड़ देना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक एंगुलर ब्रश लिया है और हुडा ब्यूटी का आई फिलअप है या आई जेल आप कहिए, उसके पहले मैं आईब्रो में अच्छे से कॉम्ब कर लूँगी, उसको सही डायरेक्शन में आ, सेट कर लूँगी। उसके बाद मैं इस पतले से ब्रश से आईब्रो का आउटलाइन पहले बनाऊँगी। ऊपर से मुझे किस आकार में रखना है, नीचे से किस तरह से रखना है। पहले बिल्कुल लाइट आपको प्रोडक्ट लेना है, बिल्कुल कम, और उससे आपको आउटलाइन बना के फिर हल्का हल्का आपको फिल करना है। ध्यान रहे कि आप सेंटर से ही शुरू करें, क्योंकि अगर आपके ब्रश में अधिक प्रोडक्ट आ गया है और आप स्टार्टिंग से शुरू करिएगा तो फिर वहाँ पर जमा हो सकता है। और दूसरे आईब्रो को जब मैं फिल कर रही हूँ तो वो बिल्कुल दूसरे तरीके से मैं पूरे नीचे से अंडरलाइन बना रही हूँ। और चूँकि मुझे ये करने का हैबिट है तो मैं अगर कंसीलर से इसको क्लीन नहीं भी करूँगी तो भी मेरा अच्छा लगता है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको कंसीलर से भी ऊपर नीचे सेट करके आपको दिखाऊंगी। बिल्कुल नेचुरल लुक है आपका, यहाँ पर बिल्कुल नेचुरल लुक मैंने क्रिएट किया हुआ है। कोई अधिक प्रोडक्ट चेहरे पर यूज नहीं किया है, क्योंकि हमेशा अगर आप अपने चेहरे पर मैक्सिमम प्रोडक्ट लगाते हैं तो आपकी नेचुरल खूबसूरती भी खोने का डर होता है। तो यहाँ पर मैं आराम से बिल्कुल आप देख रहे हैं कितना समय मैं दे रही हूँ, क्योंकि आईब्रो जो है आपके चेहरे का मेन पार्ट होता है, इसी से आपका लुक दिखता है। तो एक आईब्रो मेरा फिल हो गया है, दूसरे आईब्रो को आपने देखा मैंने नीचे से अंडरलाइन किया है और इसी तरह मैं दूसरे आईब्रो को भी फिल कर लूँगी। और आईब्रो फिल करने के बाद यहाँ पर मैंने स्टे क्विर्की का लिया हुआ है कंसीलर और एक दूसरे छोटे से ब्रश से, वो भी एंगुलर ब्रश है क्योंकि उससे भी मुझे लाइन बनाना है और नीचे जो भी हम हमारे आईब्रो का शेप है, अगर आपका छोटा छोटा आईब्रो भी है तो कंसीलर से वो ढक जाता है। तो इस तरह मैंने उस छोटे से ब्रश से नीचे और ऊपर लाइन बना दिया है कंसीलर से। और ऊपर के पार्ट को ऊपर की तरफ़ मिला दूँगी, नीचे के पार्ट को नीचे की तरफ़, जो कं, हमारा कंसीलर है ऊपर के प्रोडक्ट को ऊपर की तरफ़ ले जाकर मिला दूँगी, नीचे के प्रोडक्ट को नीचे की तरफ़, बीच में भी मैंने डाल दिया है कंसीलर। बाकी आप क्या करिए, ये जो बिल्कुल ये ट्रिक्स, ये सब ट्रिक्स ऐसे होते हैं कि आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। बाकी आप अपने फिंगर से बिल्कुल ऐसे प्रेस करके दबा दबा कर उसको सेट कर लीजिए कंसीलर को, बिल्कुल आपका स्मूथली सेट हो जाएगा और बिल्कुल अच्छा लुक आएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे मेरा आईब्रो बहुत ही अच्छे तरीके से फिल हो गया है और मैंने कंसीलर भी लगा लिया है। और अब यहाँ पर मेरा आईब्रो हो गया है फिल। मैं आई शेडो का यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि मैं बार बार बोल रही हूँ लाइट मेकअप है, घर के लिए है। तो यहाँ पर मैंने whitetonecream आपको दिखाया, उसके साथ आप चाहें तो एक दो ड्रॉप फाउंडेशन यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मेरा मेबलिन का फिटमी फाउंडेशन है, शेड नंबर 128 है। तो अधिक मैंने whitetonecream लिया, उसमें दो ड्रॉप जो है मैंने फाउंडेशन मिलाया और उसको अच्छे तरीके से मैं मैंने मिला लिया और इस तरह से डालकर पूरे चेहरे पर, फॉरहेड पर, यानी कि हर जगह, ईयर पर भी, ईयर हर जगह मैंने उसको लगाकर और ब्यूटी ब्लेंडर की सहायता से मैं उसको अच्छे से मिला लूँगी। और ये मेरा कलर वार का ब्यूटी ब्लेंडर है जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। इसको अच्छे से टैप टैप कर कर करके मिलाने के बाद तो यहाँ पर मैं अंडर आइज में थोड़ा सा कंसीलर यूज कर लूँगी और थोड़ा होंठ के बगल में और चेहरे पर हल्का एक दाग है जो कि छुटने छुटने को है, तो वहाँ पर मैंने इसको लगा लिया है। आई शेडो यूज नहीं करना है मुझे, तो इसको भी मैं ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से टैप टैप करके मिला लूँगी। और उसके बाद जो मैंने आईब्रो में स्टे की कंसीलर से ऊपर नीचे यूज किया था, वहाँ भी मैंने उसको पाउडर से सेट नहीं किया था। और स्किन ऑयली होने के कारण मैं ट्रांसलूसेंट पाउडर यूज करूँगी, जिसमें कि whitetonepowder जो है वो नंबर वन कैटेगरी पर आता है। तो मैं यहाँ पर एक पाउडर ब्रश की सहायता से इसको अच्छे से मिला लूँगी। और ब्रश में थोड़ा ज़्यादा आ गया था प्रोडक्ट, आप देख रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं है, मैं उसको डस्ट आउट कर लूँगी। और उसको अच्छे से मिलाने के बाद आप की स्किन अगर ऑयली नहीं है तो आप makeup fixer का यूज नहीं भी कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर करूँगी क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा मैंने फाउंडेशन यूज किया हुआ है, तो उसको सेट करने के लिए मुझे यहाँ पर makeup fixer यूज करना पड़ेगा। तो ये मेरा फाइनली जितना भी क्रीम था मैंने लगा लिया है। आपने देखा मैंने कितना कम प्रोडक्ट यूज किया है।
बार बार मेरा एप्रॉन खुल जा रहा है, मैंने अच्छे से सेट नहीं किया था जूड़े की वजह से और मैंने यहाँ पर हुडा ब्यूटी का makeup fixer यूज़ कर लिया है और makeup fixer यूज़ करने के बाद मैं किसी भी तरह के ब्यूटी ब्लेंडर इसको नहीं मिलाऊँगी क्योंकि मैंने ज़्यादा प्रोडक्ट अपने चेहरे पर इस्तेमाल नहीं किया है। यहाँ पर मैंने काजल के लिए facescanada का काजल लिया हुआ है और आईलाइनर के लिए भी facescanada का ही आईलाइनर मैंने यूज़ किया हुआ है और आईलाइनर यूज़ करने के बाद मैं यहाँ पर आई वाई का ayeyelashesh यूज़ करूँगी, फॉल्स ayeyelashesh, जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है। आप अगर मेरे पीछे के वीडियो को नहीं देखे हैं तो एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, जो कि मैंने पर्पल डॉट कॉम से मंगाया है और वो बिल्कुल सस्ता और बिल्कुल अच्छा ayeyelashesh है। ayeyelashesh है, मुझे इतना अच्छा लगा और यूज करने में भी काफ़ी काफ़ी इजी होता है। अब यहाँ पर मैंने ब्लू हेवन का मास्कारा लिया हुआ है और ayeyelashesh लगाने के पहले आप मास्कारा यूज कर लीजिए, जिससे कि आपका फॉल्स ayeyelashesh आपके रियल ayeyelashesh में अच्छे से मिल जाए और सेट हो जाए। तो यहाँ पर टोटली मैंने मेकअप कर लिया है और उसके बाद मैं फॉल्स ayeyelashesh यूज कर लूँगी। इसमें मैंने ग्लू अप्लाई किया हुआ है और ग्लू अप्लाई करके आप दो चार चालीस तीस से चालीस मिनट तक उसको फूँक कर या जैसे भी हो हल्का ड्राई होने दें और सेंटर में उसको रखिए। और कई लोग प्लकर से भी करते हैं, लेकिन मुझसे हाथ से ही काफ़ी अच्छे तरीके से सेट हो जाता है, वो बिल्कुल अच्छे तरीके से सेट हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर फॉल्स ayeyelashesh दोनों आइज़ पर यूज कर लिया है और उसके बाद मिलाने के लिए मैंने एक बार और भी आईलाइनर का यूज किया हुआ था, लेकिन मेरा ऐसे भी अच्छे तरीके से मिल गया था। यहाँ पर मैं पर्पल का लिपस्टिक यूज कर रही हूँ, ये लिक्विड लिपस्टिक नहीं है, मैटे लिपस्टिक है और काफ़ी अच्छा है। और इसके डब्बे में इसका सारा लिखा हुआ है डिटेल, तो मैं किसी वीडियो में आपको बता दूँगी। वैसे मैंने इसको जब परचेज़ किया था वो भी आपके साथ मैंने शेयर किया हुआ था। और यहाँ पर मैं मांग भर लूँगी मैरून कलर के सिंदूर से ही और बिंदी लगा लूँगी और इसके साथ ही मेरा ये makeup look कंप्लीट हो गया है। तो आप लोग ज़रूर कमेंट कर बताइएगा मेरा ये makeup look आपको कैसा लगा। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा ताकि आपके लिए और भी अच्छे अच्छे makeup look को मैं ला सकूं। और जिस कलर की साड़ी में कहिएगा मैं उस कलर की साड़ी में आपके सामने में makeup lookcreate करूँगी। तो आशा करती हूँ आपको ये मेरा वीडियो और ये मेरा प्रयास, मेरा मेहनत पसंद आया होगा। तो मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले वीडियो में। बने रहिए आप इस चैनल के साथ। वीडियो को जाते जाते लाइक ज़रूर करिएगा। और जूड़ा के बारे में मैंने बताया था कि पहला जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें जल्दी जल्दी में मैंने जूड़ा बनाया था, लेकिन यहाँ पर मैंने थोड़ा सा समय दिया था, पंद्रह मिनट में मेरा ये हेयर स्टाइल क्रिएट हो गया था। और ऊपर में जो पफ स्टाइल मैंने बनाया है वो हेयर एसेसरीज में एसेसरीज भी मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है, इसी के साथ मंगाया था। तो मिलती हूँ dear मैं आपसे अपने अगले ब्लॉग में। बने रहिए इस चैनल के साथ। Bye bye, love you all.